हेलो बच्चों, कैसे हो? होप बढ़िया ही होंगे। आ गए हैं एक बार और आपके लिए NEET GURUNEETi 2023। आप देख रहे हैं अरुण खंडेलवाल को CLC लाइव पर। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। अब चलते हैं एसी के अंदर, और एसी का पहला क्वेश्चन, इसको सब टॉपिक वाइज जमा रखा है मैंने। आइए एक बार देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन हिंदी में पढ़ेंगे, फिर इंग्लिश में पढ़ेंगे। हिंदी, प्रत्यावर्ती धारा एसी स्रोत का शिखर वोल्टेज बराबर होगा। शिखर वोल्टेज निकालना है, ठीक है, और उसके ऑप्शंस दे रखे हैं, ये लास्ट ईयर ही आया है। इंग्लिश में the peak voltage of the AC source is equal to, जैसा कि बच्चों आपको मालूम है I R M S, इसकी वैल्यू होती है I max या peak value upon root two. तो I max यहां से कितना आ जाएगा? I max आ जाएगा root two times of I R M S. तो वर्ग माध्य मूल मान का रूट टू गुना, हिंदी में एसी स्रोत के आरएमएस मान का रूट टू गुना आ जाएगा peak voltage, that means second option. ठीक है, इजी लगा, दोनों में देख लो, इंग्लिश में भी आपका यही है। और ये बहुत इजी क्वेश्चन है, इससे हमको मालूम पड़ता है कि नेक्स्ट ईयर 2023 में क्या आने वाला है। चलो और क्वेश्चन देखते हैं। एक कुंडली का स्वप्रेरकत्व कैपिटल एल है, यह श्रेणी क्रम में एक विद्युत बल्ब कैपिटल बी तथा एक एसी स्रोत से जुड़ी है। ठीक है, इस बल्ब के प्रकाश की दीप्ति that mean तीव्रता कम हो जाएगी जब, चार ऑप्शन दे रखे हैं, पढ़ेंगे बाद में, पहले इंग्लिश में बात देख लेते हैं। A coil of self inductance L is connected in series with a bulb capital B and a AC source. Brightness of the bulb decreases when. अब मुझे बताओ, जो ब्राइटनेस होती है या इसको हम तीव्रता बोलते हैं, ये बेटा लोग डिपेंड करती है आई स्क्वायर पर। वैसे I square formula, I square R formula होता है पावर का, तो जितनी ज्यादा वो पावर कंज्यूम करेगी उतना ही ज्यादा आउटपुट में देगी। तो आई स्क्वायर, आई आपके लिए डिपेंड कर जाएगा ब्राइटनेस। आपको ब्राइटनेस कम करनी है तो आई होना चाहिए कम। अब आगे बात करते हैं I depend किस पे करता है। आई का फॉर्मूला एसी सोर्स में जाएगा V by Z, इसका स्क्वायर। वोल्टेज देखो दोनों ही केसेस में कांस्टेंट है, सारे जो केसेस बोले हैं उसने XC इंट्रोड्यूस कर दो, आयरन रॉड इंट्रोड्यूस कर दो, उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ा दो, नंबर ऑफ टर्न्स घटा दो, जो भी बोला है उसने, उसने वोल्टेज नहीं छेड़ा। तो वोल्टेज को नियत मानते हुए, कांस्टेंट मानते हुए आप सीधा बोल दो ब्राइटनेस जो है वो डिपेंड कर जाएगी वन अपॉन जेड स्क्वायर पर। यदि आपको ब्राइटनेस कम करनी है तो जेड आपको बढ़ाना होगा।
ठीक है, जेड बढ़ाएं, जेड का फॉर्मूला बोलो, अंडर रूट के अंदर R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर। पहले केस में जो उसने क्वेश्चन के अंदर दिया है उसने बोला है केवल एल है, ठीक है, उसमें एक्सी नहीं है। दूसरे केस में और पहले ऑप्शन में उसने बोला भाई एक्स सी जोड़ दो, भैया एक्स सी जोड़ दो, एक्सएल एक्सी बराबर होंगे तो ये टर्म आ जाएगी जीरो। यदि ये जीरो जाएगी तो जेड हो जाएगा मिनिमम। जबकि आप देख सकते हो कि मुझे ब्राइटनेस कम करने के लिए जेड की वैल्यू बढ़ानी है, ठीक है। अब जेड की वैल्यू बढ़ाने के लिए आपको चाहिए कि एक्सएल एक्सी का डिफरेंस बढ़ के आए, मतलब आप एक्सी लगाओ मत यदि है ही नहीं तो। आप किसी ना किसी प्रकार से जेड का जो फॉर्मूला है जो कि R square plus XL square, क्योंकि ये तो पहले ऑप्शन के अंदर था कि एक्सी जोड़ दो, यदि एक्सी नहीं है केवल एक्सएल है, एक्सएल में क्या आएगा बताओ, एक्सएल में आएगा ओमेगा इंटू एल, और एल में क्या आएगा, एल का फॉर्मूला बताओ, एल का फॉर्मूला है म्यू नॉट म्यू आर, ठीक है ना, इंट्रोड्यूस कर रहे हैं अपन मीडियम, यदि ऐसा मान ले तो मीडियम है तो, तो mu naught mu R right into capital A area, area भी आएगा mu naught mu naught area into length, ठीक है, ये कैपिटल एल का फॉर्मूला है, mu naught mu R capital A जो कि उसका एरिया होता है और स्मॉल एल उसकी जो लेंथ होती है, ठीक है। और इसके अंदर एक टर्म और आती है एन स्क्वायर, ठीक है, एन स्क्वायर, तो mu naught N square A L, ये जो फॉर्मूला है ये है कैपिटल एल का फॉर्मूला। कैपिटल एल मतलब इंटर स्वप्रेरकत्व, ठीक है। अब बात करते हैं <clears throat> ये जो म्यू आर है, यदि आप इस म्यू आर को डाल दोगे, जैसे कि सेकंड ऑप्शन में कहा गया है कुंडली में लोहे की एक छड़ डाल दी जाती है, an iron rod is inserted in the coil, यदि कॉइल के अंदर यदि आप एक रॉड इंसर्ट कर दोगे तो रॉड इंसर्ट कर दोगे मतलब मेटल की करोगे, राइट, और उसने बोला भी है आयरन लोहे की, तो ये कौन सा मटेरियल है, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के लिए, लोह चुंबकीय पदार्थों के लिए म्यू आर का मान एक से बड़ा होता है। म्यू आर का मान यदि एक से बड़ा होगा तो म्यू आर का मान जैसे इसमें रखोगे तो ये पूरा पद बढ़ के आएगा, तो कैपिटल एल आपका बढ़ जाएगा। यदि आपका कैपिटल एल बढ़ जाएगा तो आपका एक्सएल भी बढ़ जाएगा, यदि आपका एक्सएल बढ़ जाएगा तो आपका जेड बढ़ जाएगा, और आपने जैसे लास्ट पेज पे कहा दिया आपका जेड बढ़ जाएगा तो ब्राइटनेस आपकी कम हो जाएगी। तो सेकंड ऑप्शन मुझे सही लग रहा है, बाकी ऑप्शन गलत हैं उनको भी चेक कर लेते हैं। Frequency of the AC source is decreased, तो बताइए यदि फ्रीक्वेंसी सोर्स कम करोगे एक्सएल कम होगा, जेड कम होगा, हमें जेड बढ़ाना था तो ये ऑप्शन गलत हो गया।
फर्स्ट ऑप्शन पहले गलत हो गया था क्योंकि आपको मैंने बताया था फर्स्ट ऑप्शन के अंदर एक्सएल एक्स यदि आप बराबर कर दोगे तो जेड आ जाएगा मिनिमम, हमें तो बढ़ाना है कम नहीं करना, ठीक है। तो पहला ऑप्शन भी आपका गलत हो गया था, दूसरा सही था, तीसरा गलत, फोर्थ गलत क्यों है? आओ, number of turns in the coil is reduced. देखो नंबर ऑफ टर्न्स ये रहा, नंबर ऑफ टर्न्स कम करोगे तो आपका एल कम हो जाएगा, एक्सएल कम, जेड कम, हमें जेड बढ़ाना था, तो ये ऑप्शन भी आपका गलत हो गया। तो कौन सा ऑप्शन सही है? Second option is correct. Theoretical है, चार अलग कॉन्सेप्ट काम आ रहे हैं, रिपीट हो सकता है। चलो क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़ेंगे। ये कौन सी ईयर में आया है? 2016 में आया। बहुत इजी क्वेश्चन, आइए देखते हैं। कोई लघु सिग्नल वोल्टता VT बराबर V naught sine omega t किसी आदर्श संधारित्र C के सिरों पर अनुप्रयुक्त की गई है। अब ऑप्शंस दे रखे हैं, इंग्लिश देख लेते हैं। A small signal voltage VT equals to V naught sin omega t is applied across an ideal capacitor C. Then अब मुझे बताओ, जब आइडियल कैपेसिटर में आप याद करो, यदि आप वोल्टेज लगाओगे साइन ओमेगा टी, ये तो वोल्टेज हो गया टाइम डिपेंडेंट, तो करंट याद करो, करंट क्या आती थी? ओनली कैपेसिटर, ओनली कैपेसिटर के अंदर याद करो करंट जो है आपकी वोल्टेज से आगे चलती थी पाई बाई टू, मतलब sine omega t plus pi by two, sine ninety plus theta, sine ninety plus theta बच्चा लोग क्या आएगा? ध्यान से सोचिए, सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर साइन की वैल्यू होती है पॉजिटिव, कॉस ओमेगा टी आएगा, तो ये आएगी वैल्यू कुछ इस तरह से, ग्राफ कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है। ये तो आएगा साइन, ये आएगा कॉस। अब बात है कि साइन और कॉस का जब मल्टीप्लाई करोगे पावर निकालने में, क्यों? पहला ऑप्शन पढ़िए, एक पूर्ण चक्र में संधारित्र सी वोल्टता स्रोत से कोई उपयुक्त नहीं करता है। क्यों? क्योंकि देखो मैं आपको बताता हूं, पावर का जो बेटा फॉर्मूला होता है ना, वो होता है वी आई कॉस फाई, जहां फाई क्या है? वी और आई के बीच में फेज डिफरेंस। जो मैंने अभी आपको बताया वी और आई के बीच में फेज डिफरेंस जो है वो है phi equals to pi by two. यदि दोनों के बीच में phase difference pi by two, तो कॉस पाई बाई टू की वैल्यू जीरो, तो पावर हो गई zero. Only for AC, only for AC source with only capacitor, only capacitor के साथ, और रेजिस्टेंस नहीं होना चाहिए और कोई मेटल नहीं होना चाहिए। उस केस में तो पावर हमेशा जीरो आएगी। तो पहला ऑप्शन सही है। दूसरा, तीसरा, चौथा गलत क्यों है? खुद देखो, क्या आई और वी एक समान कला में है? नहीं, एक फेज में नहीं है। इंग्लिश मीडियम वालों ध्यान से, तुम्हारा भी ध्यान रख रहा हूं। आई और वी 130 डिग्री है ना, अब यहाँ देखो आई वोल्टता से 90 डिग्री पीछे है, 90 डिग्री कहा तो है, पर उसने क्या कहा है, वापस पढ़ो, करंट लैग्स विथ वोल्टेज, जबकि उल्टा है, करंट तो आगे चलती है, तो ये गलत हो गया फोर्थ भी। तो कौन सा ऑप्शन सही हुआ, ओनली फर्स्ट। ठीक है, बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट है, ध्यान दो, बहुत इजी है, एनसीईआरटी से क्वेश्चन आ रहा है, हम आपको दिखा रहे हैं कैसा क्वेश्चन आ सकता है, नहीं आ चुका है, ध्यान देना इस चीज को। एक और क्वेश्चन देखते हैं, NEET 2020 में आया हुआ, ठीक है, जब वो कोविड चल रहा था, है ना। 40 माइक्रोफैराड के किसी संधारित्र को 200 वोल्ट कॉमा 50 हर्ट्ज की एसी आपूर्ति से संयोजित किया गया है, ठीक है। इस परिपथ में धारा का वर्ग माध्य मूल मान निकालना है। अभी 2022 में भी ऐसा क्वेश्चन आया ना, देख लो। आओ देखते हैं, इसको थोड़ा सा इंग्लिश में पढ़ लेते हैं। The, uh, 40 microfarad capacitor is connected to a 200 voltage 50 hertz AC supply. The RMS value of the current in the circuit is nearly, चलो अच्छी बात भी है, नियरली कहा गया है। तो बात करते हैं IRMS की। सबसे पहले दिमाग में क्या आएगा, IRMS निकालना है, कैपेसिटर दे रखा है, 40 माइक्रोफैराड का कैपेसिटेंस दे रखा है, वोल्टेज सोर्स दे रखा है, ठीक है। तो IRMS का जो फॉर्मूला होता है बच्चा लोग, वो होता है VRMS upon XC। XC की value 1 upon omega C, VRMS आपको दे रखा है 200, ओमेगा आपको दे रखा है 100, सॉरी 100 पाई, क्योंकि आप ओमेगा का फॉर्मूला मैं लिख देता हूं यहां पर, ओमेगा इक्वल्स टू होता है 2 पाई एफ। तो मैं तो बच्चों को बोलता हूं देखो घरों के अंदर ही 50 हर्ट्ज आता ही है अपने, तो आप याद ही रख लो, मोस्टली क्वेश्चन में 50 हर्ट्ज आपको देगा, तो 50 इंटू टू हंड्रेड, तो 100 पाई आ जाएगा आपके यहां से ओमेगा। तो मैंने XC की जो वैल्यू है वो है 1 अपॉन ओमेगा सी, और ओमेगा सी ऊपर चलेगा तो ये ओमेगा की वैल्यू है कितनी है 100 पाई, और सी कितना दे रखा है 40 माइक्रोफैराड, 40 माइक्रो, ठीक है। इसको बस सॉल्व करना है, आपको आंसर मिल जाएगा। आपके साथ मैं सॉल्व करता हूं। आइए, कितनी कितनी जीरो कट रही है, एक जीरो ये कट गई, दो जीरो ये रही, दो और एक तीन, चार पांच जीरो, पांच जीरो कट गई, चार दूनी का आठ, आठ तो यहां से आ गया, चार दूनी का आठ, आठ पाई आ गया, और टेन डिवाइड कर दो, आठ या चौबीस, चौबीस बटे दस, दो पॉइंट चार के आसपास आंसर आएगा, टू पॉइंट फाइव, लगभग ढाई, ठीक है ना। तो हमने क्या सॉल्व किया, एट पाई की वैल्यू 3.14 अप्रॉक्स और अपॉन टेन, तो आठ या चौबीस समथिंग आएगा, पच्चीस के आसपास, दस डिवाइड दो लगभग ढाई आ गया, ठीक है। NEET मैथ्स नहीं करवाती, केवल अप्रॉक्स आंसर निकालना है। सारा कैलकुलेशन आपके सामने है, बहुत इजी है, इस फॉर्मूले को याद रखो, सब आसानी से हो जाएगा।
पांचवा क्वेश्चन पढ़ते हैं, रीनीट में आया है अभी, ठीक है, फोर्थ सितंबर को दो बजे ये पेपर हुआ था, ठीक है। ध्यान देना, बहुत इजी है, कई लोगों ने रीनीट का पेपर तक नहीं देखा है। रीनीट मतलब कुछ सेंटर्स पर वापस हुआ था NEET का पेपर। तो नीचे दो कथन दिए गए हैं। कथन एक, किसी प्रत्यावर्ती धारा एसी परिपथ में किसी संधारित्र में प्रवाहित धारा उसके सिरों पर विभव से अग्रगामी होती है। चलो चेक करेंगे। कथन दो, किसी एसी परिपथ में केवल शुद्ध धारिता है, धारा एवं वोल्टेज के बीच कलांतर पाई होता है। क्या स्टेटमेंट सही है गलत है, बस ये चेक करना है, हाँ या ना में आंसर देना है। इससे इजी क्वेश्चन मुझे लगता नहीं कुछ हो सकता है। Statement one, in AC circuit the current through a capacitor leads the voltage across it. Yes, current, अभी हमने बात कर रहे थे कैपेसिटर में करंट आगे चलता है, वोल्टेज पीछे होता है। स्टेटमेंट वन करेक्ट है। जब मैं इंग्लिश पढ़ रहा हूं तो बच्चा लोग, खासकर हिंदी मीडियम वालों, उसको सीखो, क्योंकि मैं अभी आपको एक डिफरेंस बताऊंगा क्यों हमें हिंदी मीडियम वालों को थोड़ी सी इंग्लिश आनी चाहिए। कंफ्यूजिंग यदि क्रिएट होता है हिंदी मीडियम वालों तो इंग्लिश पढ़ना होता है, ऐसा मैं नहीं, NEET नहीं, सुप्रीम कोर्ट बोल चुका है। आओ स्टेटमेंट नंबर टू देखते हैं। In AC circuits containing pure capacitor only the phase difference between the current and the voltage is pi. नहीं, पाई नहीं होता, पाई बाई टू होता है, तो ये गलत हो गया। तो statement one is correct and statement two is incorrect, first option is correct. ठीक है, चलो, तो हमने अभी कैपेसिटर के बारे में पढ़ा था, तो आप देख सकते हैं कितनी बार कैपेसिटर के न्यूमेरिकल्स, कैसे कैपेसिटर के कॉन्सेप्ट यहां काम आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन NEET 2016 के अंदर हुआ था, किसी कारणवश दूसरी बार भी पेपर हुआ था। किसी एलसीआर परिपथ में प्रतिरोधक धारिता प्रेरकत्व के सिरों पर विभवांतर 80, 40, 100 वोल्ट है, इस परिपथ की शक्ति गुणांक ज्ञात करो। The potential difference across the resistance, capacitance and inductance are 80, 40 and 100 volt respectively in the LCR circuit. The power factor of this circuit will be. तो बच्चा लोग सबसे पहले बताओ, पावर फैक्टर होता है कॉस फाई, क्या आपको मालूम है आर बाई जेड होता है? एक बात, अब यदि मैं ऊपर नीचे आई से मल्टीप्लाई कर दूं तो I R क्या बन जाएगा? Voltage drop on resistance V at R, और I Z बन जाएगा नेट वोल्टेज। चलो वी आर कितना दे रखा है बच्चा लोग? वी आर आपको दे रखा है रेजिस्टेंस के एंड्स पर 80, और जो वी होता है आपको मालूम होना चाहिए, वी होता है वी आर का square plus V L minus V C.
इरेजर ले लेते हैं, वीसी आएगा, ठीक है, वीसी का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। वीआर का स्क्वायर, यदि आपने थोड़ा सा डेरिवेशन देखा हो तो वीआर का square plus VL minus VC का होल स्क्वायर। नाउ अब आप देखो ध्यान से, हमें चाहिए कॉस फाई, ऊपर है वीआर, नीचे है 80 का स्क्वायर प्लस, अब दो वोल्टेज का डिफरेंस जो आपको दे रखा है 40 एंड 100, ठीक है, तो 40 और 100 का डिफरेंस लो, फिर उसका स्क्वायर करो, ये आएगा माइनस सिक्सटी, माइनस सिक्सटी का स्क्वायर थर्टी सिक्स हंड्रेड, इधर से आएगा sixty four hundred, sixty four hundred plus thirty six hundred it equals to ten thousand, ten thousand का हंड्रेड आएगा 100, तो eighty upon hundred, zero point eight. Is there any option? या second option is there which is correct. Okay, easy लगा फॉर्मूला, तुम देख लो कैसा फॉर्मूला है, रिपीट हो सकता है। सेवन क्वेश्चन NEET 2015 में आया हुआ, आइए देखते हैं। किसी एसी स्रोत से जोड़ने पर एक प्रतिरोध आर द्वारा पी शक्ति ली जाती है। यदि इसी प्रतिरोध के श्रेणी क्रम में एक प्रेरकत्व जोड़ने से परिपथ की प्रतिबाधा जेड हो जाती है तो ली गई शक्ति हो जाएगी, जिसका आंसर ऑप्शंस पी आर जेड के पदों में हमें देना है। A resistance capital R draws power capital P when connected to an AC source. If an inductor is now placed in series with the resistance such that the impedance of the circuit becomes Z, the power drawn will be. तो पावर कितनी होगी? तो मुझे बताइए, यदि केवल रेजिस्टेंस है और एसी सोर्स लगा हुआ है तो पावर का फॉर्मूला हो जाएगा V square by are. अब आपका क्वेश्चन बनना चाहिए, सर पावर के तीन फॉर्मूले थे, V I, V square by R और आई स्क्वायर आर, आपने यही क्यों लिया? जरा क्वेश्चन पढ़ लो, कहीं उसने कहा है क्या कि मैं वोल्टेज का सोर्स चेंज कर रहा हूं? नहीं, जो कि मैंने पहले क्वेश्चन में भी बताया था। तो क्वेश्चन को पढ़ना सीखो, ठीक है। अब ऐसे टाइम है नहीं, फिर भी जितना मैं बता रहा हूं उतना तो सीख ही लो कि वोल्टेज सेम है इस पूरे सर्किट में, जो भी कुछ नया ऐड किया गया है वो सर्किट के राइट, इनको बोलते हैं पैसिव एलिमेंट। एक होता है एक्टिव एलिमेंट, एक होता है पैसिव। आर एल सी, ये कुछ नया इंट्रोड्यूस कर रहा है, बट सोर्स वही है, सोर्स का वोल्टेज वही है, उसकी भी फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं की गई, ठीक है। तो V वही है, ओमेगा वही है। अब आपको पावर देखनी है, पावर हो गया V square by are. हाँ, अगले बार उसने बोला कि आर के साथ हमने ये और लगा दिया इंडक्टर, एसी सोर्स वही है, वी और ओमेगा।
आर और एक्सएल। अब एक्सएल के बारे में कुछ बोला ही नहीं उसने, उसने बोला कि सीधा इसका इंपीडेंस हो गया जेड। जेड का फॉर्मूला तुम्हें मालूम बच्चा लोग, आर स्क्वायर प्लस एक्सएल का होल स्क्वायर। बट उसने एक्सएल के बारे में बात ही नहीं की है, उसने सीधा बोला पावर हो गई नेक्स्ट पी डैश, वो बताओ। तो हमारे को मालूम होना चाहिए पावर का फॉर्मूला होता है वी आई कॉस फाई, या इसको आप बोल सकते हो वी को लिख सकते हो या आई को लिख सकते हो वी बाई जेड, कॉस को लिख सकते हो आर बाई जेड वी, क्योंकि वोल्टेज तो सेम है ना, तो सारा काम वोल्टेज की टर्म्स में लेके आओ। तो देखो V square by Z square into R square, ठीक है। अब जेड का स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब मुझे जो ऑप्शंस है ना सारे पावर में पी में दे रखे हैं, तो क्या मैं यहां से वी स्क्वायर को पी इंटू are लिख सकता हूं, और वी स्क्वायर की जगह यहां पर मैं पी इंटू आर लिखूंगा अपॉन जेड का स्क्वायर इंटू आर का स्क्वायर, सॉरी यहां आर का स्क्वायर यहां नहीं आएगा, आर बाई जेड स्क्वायर आएगा। अब आपका आर इंटू आर यहां से हो जाएगा आर स्क्वायर, तो P into R square by Z square, तो पावर डैश नहीं आएगी, P R square upon Z का स्क्वायर। क्या ऐसा ऑप्शन है? Yes, second option is there, P into R by Z का होल स्क्वायर या R square by Z square आप बोल सकते हो, ठीक है। तो आप दोनों सर्किट देख लो, इसी सर्किट्स पर क्वेश्चन रिपीट होते हुए आ रहा है। ओके, चलो अगले क्वेश्चन को देखते हैं। NEET फर्स्ट 2016 में आया हुआ है। किसी स्रोत जिसका EMF V equals to 10 sin 340t है से श्रेणी क्रम में 20 मिली हेनरी का प्रेरक, 50 माइक्रोफैराड का संधारित्र और 40 ओम का प्रतिरोधक संयोजित है। इस प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में शक्ति क्षय होगा। इंग्लिश में देखते हैं। An inductor 20 millihenry and a capacitor 50 microfarad and a resistor 40 ohm are connected in a series across a source of EMF V equals to 10 sin 340t. The power loss in the AC circuit is, ठीक है, तो पावर लॉस का फॉर्मूला जैसे मैंने अभी बताया आपको, यहां पर देखो ध्यान से वोल्टेज सोर्स दे रखा है। तो अभी अभी जो हमारे पास फॉर्मूला आया था वो आया था V square by Z square into R. देख लो लास्ट पेज पर ये रहा पी डैश का फॉर्मूला, इसको आप यूज लो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। तो V square by Z square into R, इस फॉर्मूले को भी याद रख सकते हो। एक्चुअली में है क्या ये आई स्क्वायर आर ही है, आई की वैल्यू we by Z रखी हुई है, तो I square R V by Z रख दिया उस जगह। वी आपको दे रखा है बट ध्यान से वी मैक्स है, ठीक है, उसकी पीक वैल्यू है, तो आप वी की जगह रखोगे क्योंकि ये जो वैल्यूज है ना वी वाली, ये तो आरएमएस में है, यदि कुछ नहीं लिखा हुआ है तो हम उसको आरएमएस मानते हैं। तो ये जाएगा ten by root two square, ये तो हो गया वी स्क्वायर। आर कितना दे रखा है बच्चा लोग, आर दे रखा है 40, अपॉन जेड स्क्वायर क्या होगा, जेड स्क्वायर हो जाएगा आर स्क्वायर, आर आपका 40 square plus XL minus XC का होल स्क्वायर, जिसको हम एक्स स्क्वायर भी बोलते हैं। अभी जो एक्स स्क्वायर है इसको सॉल्व करना देख लो, मैं अगले पेज चलता हूं। एक्स होता है XL minus XC, XL आपका होता है omega L minus one upon omega C. Omega आपको दे रखा है 340, चेक कर लो, ये देखो 340 ओमेगा दे रखा है आपको, तो 340 इंटू एल, एल आपको कितना दे रखा है, एल दे रखा है आपको 20 milli henry, 20 milli minus one upon omega C आपको कितना दे रखा है 50 माइक्रोफैराड, ठीक है, तो इंटू 50 माइक्रोफैराड। अब इसको आप सॉल्व करो, पहले तो आप एक्स निकालना पड़ेगा, तो यहां से इस टर्म को सॉल्व करोगे और यहां से सॉल्व करोगे 10 की पावर माइनस थ्री, तो ये दो जीरो तो यहां से गई और ये हो जाएगा सिक्स एट और सिक्स पॉइंट एट माइनस, यहां से सॉल्व करोगे तो 10 की पावर माइनस सिक्स, दो जीरो यहां टपका दो, दो यहां टपका दो, दो ऊपर गई हंड्रेड, राइट, और three point four into zero point five, one by two लिखकर two hundred upon three point four लिख सकते हो, आप हंड्रेड अपॉन वन पॉइंट सेवन, तो six point eight minus hundred upon one point seven, ये अप्रोक्स आना चाहिए। आप देख लो, सत्रह एकम सत्रह, सत्रह पंजे पिचासी, सत्रह छिक्के, राइट, लगभग एक सौ दो, तो अट्ठावन समथिंग आया, छप्पन समथिंग आएगा, छप्पन में से छह के पचास समथिंग आएगा एक्स की वैल्यू, अप्रोक्स पचास बोल देता हूं, ठीक है। एक आइडिया होना चाहिए, समझो इस चीज को ना, एग्जैक्टली सॉल्व नहीं करना है क्योंकि क्वेश्चन तो लगेगा लेंदी। पचास आ गया, पचास रख दो वहां पर भाई। तो ये लो पावर इक्वल्स टू कितना आया था, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, हंड्रेड रूट टू का square two, hundred by two fifty, fifty into forty, तो फिफ्टी इंटू फोर्टी हो गया ट्वेंटी, ट्वेंटी टू थाउजेंड, ठीक है। और यहां आएगा फोर्टी का स्क्वायर तो हो जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड प्लस लगभग पचास, पचास का स्क्वायर लगभग आएगा पच्चीस सौ। अब देखो पच्चीस सौ, सोलह सौ, इकतालीस सौ, दो हजार बटे इकतालीस सौ लगभग आना चाहिए आपका जीरो पॉइंट फाइव के आसपास। जीरो पॉइंट फाइव के आसपास देखना कोई ऑप्शन है क्या, देख लो एक ही ऑप्शन है जीरो पॉइंट फाइव के आसपास। तो आपको एग्जैक्टली नहीं करना है बच्चा लोग, ध्यान रखना। कई लोग क्या एग्जैक्टली करने के चक्कर में फंस जाते हैं। यहां से ना अप्रोक्स कर लो इसको, और देखो इससे तो आप बच नहीं सकते। यदि मेरे पास कभी इसकी कोई शॉर्ट ट्रिक होती तो मैं आपको बता देता। ऐसा नहीं कि हम यूट्यूब पर फ्री कंटेंट दे रहे हैं तो हम इसको कुछ चीजें छुपा के रखें, नहीं। लास्ट ईयर का आया हुआ क्वेश्चन है, इससे तो आप बच नहीं सकते इस कैलकुलेशन से, इसको आपको स्पीडली करना होगा। ओके चलो, क्योंकि देखो NEET 2018 में ऐसा ही क्वेश्चन एक बार और आ गया है, देखो देखो 20 मिली हेनरी का कोई प्रेरक 100 माइक्रोफैराड का कोई संधारित्र तथा 50 ओम का कोई प्रतिरोधक विद्युत वाहक बल ईएमएफ जिसको हम बोलते हैं V equals to ten sine 314 T के किसी स्रोत से श्रेणी क्रम में संयोजित है। इस परिपथ का शक्ति क्षय निकालो। होना क्वेश्चन रिपीट, एक बार इंग्लिश में देख लो। An inductor 20 milli henry and a capacitor 100 microfarad and a resistor 50 ohm are connected in a series across a source of EMF V equals to 10 sin 314 T. Find the power loss in the circuit. Power loss निकालना है वापस से, अगेन सॉरी, पावर लॉस चाहिए ना अपन को, तो ये लो पावर लॉस का फॉर्मूला मैंने तुमको अभी बताया था, V square by Z square into R, ठीक है। और V का आपको वापस से दे रखा 10, बट ध्यान से आरएमएस है 10 बाई रूट टू का स्क्वायर, R आपका यहां हो गया 50, Z square R square plus X square, और X क्या है, आओ अभी वापस सॉल्व करते हैं, XL minus XC, omega L minus one upon omega C, omega L यहां सॉल्व करते हैं, ओमेगा आपका 314 है, L कितना है वही I think same ही है 20 मिली हेनरी, देखो डाटाज भी सेम आ गए, minus one upon omega, omega 314, C कितना है, C आपका 100, ये थोड़ा चेंज हुआ है, पहले 50 था, 100 माइक्रो। चलो सॉल्व करो, देखो वही अप्रॉक्स करना, माइनस थ्री तो ये हो गया, दो जीरो यहां से गई, ये गया यहां से, तो ये 628 और ये 62.8, राइट, तो यहां से आएगा 6.28, my fault, ठीक है ना, सो 6.28 आएगा, तो 6.28 माइनस, यहां से सॉल्व करो, आ, दो जीरो यहां से कट गया, दो यहां से कट गया, तो आ गया 100 अपॉन 3.14, लगभग 33, 33 में से 6 गया, लगभग 27, अप्रॉक्स लगभग 27 समथिंग आ गया अप्रॉक्स। देखो भाई हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए थी पावर, पावर में हम आधा सॉल्व कर चुके थे, 10 का स्क्वायर वही 100 अपॉन 2, 50, 50 इंटू 50, 2500, 2500 तो आपका ऊपर आ गया, नीचे देखो क्या आ रहा है, 50 का स्क्वायर 2500, तो 50 का स्क्वायर 2500 तो नीचे भी आ गया ये लो प्लस। तो ध्यान दीजिए अब एक्स स्क्वायर ऐड करना है, एक्स आपका कितना है 27, 27 का स्क्वायर होता है 600 समथिंग और 700 समथिंग, तो आप इसको 700 लगभग मान लो, तो ये हो गया 3200, 2500 में 3200 का डिवाइड करोगे 0.8 समथिंग आना चाहिए, ये लो 0.79, इसके आसपास एक ही ऑप्शन है। 0.6, 0.8, 0.7 ऐसा थोड़ा है, तो 0.8 के आसपास एक ही ऑप्शन है, ठीक। तो इस तरह से आप देख लो इस क्वेश्चन को, बहुत इजी है, रिपीट होते हैं क्वेश्चन, ये बात प्रूफ हो गई है 2016 और 2018। आज सुबह भी एक बच्चा मिला मुझे, अ, काउंटर पर और उसने पूछा कि sir what is this, is it possible, repeat होते हैं क्वेश्चन, क्या बात कर रहे हो सर। अब टारगेट के बच्चे क्या करते हैं, ये ज्यादा मान लेते हैं कि नहीं नहीं हमारे तो भाई क्वेश्चन रिपीट नहीं होते हैं, होते हैं बच्चा लोग, ठीक है। चलो अब हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी बैच अनाउंसमेंट की। हमारे जैसा कि हम बोलना चाह रहे हैं, हमारे जो बैचेस हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं नए, और क्यों आपको ज्वाइन करना चाहिए उसका कारण मैंने अभी आपको बताया, क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, ये हम कई सालों से बोलते आ रहे हैं। यदि आप हमारे पास रहेंगे तो आपको बहुत सारी चीजें आसानी से मिल पाएंगी। टारगेट कोर्सेज हैं, फाउंडेशन कोर्सेज हैं, टू इन वन कोर्सेज हैं, उसके बाद एनडीए के भी बैचेस हैं, प्री फाउंडेशन के भी बैचेस हैं। आप सारी डेट नोट कर लीजिए और आपके जितने भी रिलेटिव्स हैं उनको बता सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि आपको दिख रहा है, जैसे हम पूरी एनर्जी हमारी यूट्यूब के वीडियोस बनाने में जाती है, ऐसे ही हम क्लासेस के अंदर भी पढ़ाते हैं, ठीक है। चलो उसके बाद क्लासरूम कहां कहां है, सारे फोन नंबर डिटेल्स आपको दे रखी है। सीकर, अलवर, जयपुर, जयपुर के अंदर हमारे पास दो दो सेंटर्स हैं। टेस्ट सेंटर्स कहां कहां है, कोटा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली, हिसार, सारे एड्रेस दे रखे हैं विद फोन नंबर। आप कॉल कीजिए, आपको जो भी डिटेल्स चाहिए सब अवेलेबल हो जाएंगी, ठीक है। चलो आगे देखो, DIAMOND TEST SERIES चल रही है NEET 2023 के लिए, जिसमें आज हम लगभग दंगल 1 तक पहुंच चुके हैं। तो आप देख सकते हो सारे टेस्ट सीरीज एक के बाद एक के बाद एक, हम यहां तक तो हमने पार्ट टेस्ट कर रखे हैं, कोर्सेज को डिवाइड कर रखा है, फिर हमारे मेजर स्टार्ट होंगे। यदि आपको लगता है कि आप किसी भी प्रकार से ऑनलाइन चाहे ऑफलाइन, तो इन टेस्ट को जरूर दीजिएगा, बहुत बेनिफिट मिलने वाला है बच्चा लोग। डेट्स वगैरह सब दे रखी है, ठीक है, और सारे के सारे NEET पैटर्न पे होंगे 200 मिनट के। ओके, चलो अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। NEET 2020 में आया हुआ प्रश्न आइए देखते हैं। कोई श्रेणी एलसीआर परिपथ किसी एसी वोल्टता स्रोत से संयोजित है, जब एल को हटा लिया जाता है तो धारा और वोल्टा के बीच पाई बाई थ्री का कलांतर होता है, ठीक है। यदि इसके स्थान पर परिपथ से सी हटा लेते हैं तो धारा और वोल्टा के बीच कलांतर पाई बाई थ्री होता है। इस परिपथ का शक्ति गुणांक बताइए। चलो एक और देखते हैं, इंग्लिश में पढ़ लेते हैं एक बार। A series LCR circuit is connected to an AC voltage source. When L is removed from the circuit, the phase difference between current and voltage is pi by 3. If instead of C is removed from the circuit, the phase difference is again pi by 3 between current and voltage. The power factor of the circuit is. वैसे तो ये ओरल क्वेश्चन है, फिर भी मैं आपको अच्छे समझाता हूं, और वो भी फेजर डायग्राम से।
यदि आप वोल्टेज रेजिस्टेंस का या करंट इस लाइन पर दिखाते हैं तो आपका वीएल यहां कहीं होगा और इन दोनों का रिजल्टेंट आपका आएगा यहां कहीं। यदि केवल आप सी हटा रहे हैं, उसने कहा यदि सी हटा दोगे तो आपका फेज डिफरेंस आएगा पाई बाई थ्री। अब आपने कहा नहीं, अब सी रहने दो, एल हटा दो, तो ये लो नया फेज डिफरेंस, ये आई, ये वीआर और यहां आ जाएगा आपका वीसी। अब वीएल हटा दिया, वीसी और वीआर बच गए, तो दोनों का रिजल्टेंट कहां आएगा, यहां कहीं आएगा। ये कितना एंगल है, नेट वोल्टेज, नेट वोल्टेज और करंट के बीच में पाई बाई थ्री, नेट वोल्टेज और करंट के बीच में पाई बाई थ्री। और यहां यदि आप एल हटा देते हो तो कैपेसिटर रहता है, तो कैपेसिटर रेजिस्टेंस के साथ जब फेज डिफरेंस आएगा तो वो भी कितना आएगा, पाई बाई थ्री, we और आई के बीच में पाई बाई थ्री। इससे एक बात क्लियर हुई, यहां पर देखो, यहां पर आपका जो कॉस फाई पावर फैक्टर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आर बाई जेड। क्या होता है, आर बाय जेड। यहां पर भी होगा कॉस फाई का फॉर्मूला आर बाई जेड। दोनों फाई सेम है, दोनों के फाई पाई बाई थ्री है, आर आपके सेम है तो जेड भी आपके सेम होनी चाहिए। इस केस में Z1 बोल दो, इस केस में Z2 बोल दो। Z1 Z2 की वैल्यू, यहां Z1 की वैल्यू आएगी आर स्क्वायर प्लस, क्योंकि ओनली L है, XL का स्क्वायर, ये Z1 की वैल्यू। इधर से Z2 की वैल्यू क्या आएगी, अंडर रूट में आर स्क्वायर प्लस XC का होल स्क्वायर। यहां XL आएगा, वहां XC आएगा। इसका मतलब साफ है कि XL और XC आपस में बराबर है, क्योंकि cos phi, phi दोनों में बराबर, cos phi बराबर, R तो आपका सेम है ही, R तो अपन चेंज कर नहीं रहे। Z1 और Z2 भी बराबर होनी चाहिए, वो कभी होंगे जब XC और XL की वैल्यूज बराबर होंगी। इसका मतलब ये हो गया कि ये सर्किट रेजोनेंस में है। ये सर्किट दे रखा है, यदि तीनों लगे हुए हैं, आर एल सी तीनों लगे हुए हैं, तो ये सर्किट किसमें, रेजोनेंस, और रेजोनेंस में पावर फैक्टर की वैल्यू वन होती है, क्योंकि फाई जो होता है वो जीरो डिग्री होता है। ठीक है, क्योंकि आप फेजर डायग्राम बनाओगे तो यहां लिखोगे वी आर, यहां लिखोगे आई, यहां लिखोगे वी एल, यहां लिखोगे वीसी, और वी एल वीसी बराबर होते हैं क्योंकि एक्सएल एक्ससी बराबर होते हैं, तो वी एल वीसी तो आपस में कट जाएंगे, केवल ये टर्म बचेगी, नेट वोल्टेज ही वी आर होगा, नेट वोल्टेज और नेट करंट के बीच में एंगल होगा जीरो डिग्री, तो फाई इक्वल्स टू आता है जीरो डिग्री। मैंने आपको रेजोनेंस भी समझा दिया, तो फाई हो जाएगा जीरो, कॉस फाई की value one, it means power factor इस केस में आएगा वन।
ठीक है, इजी लगा। केसेस देख लो, दोनों बताएं। यदि आप यहां से सी हटाते हो तो भी एंगल वही रहता है, यहां से यदि एल हटाते हो तो भी एंगल वोल्टेज और करंट के बीच में सेम रहता है। इसका मतलब हो गया एक्सएल एक्सी बराबर है। चलो अगले क्वेश्चन में चलते हैं। NEET 2021 में आया हुआ क्वेश्चन बहुत इजी है, आओ बच्चों देखते हैं। दिखाए गए चित्र के अनुसार एक एल प्रेरकत्व का प्रेरक कॉमा एक सी धारिता तथा एक आर प्रतिरोध का प्रतिरोधक वी वोल्ट विभवांतर के प्रत्यावर्ती स्रोत से श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। एलसीआर पर विभवांतर क्रमशः 40 वोल्ट, 10 वोल्ट और 40 वोल्ट है। ठीक है, एलसीआर श्रेणी परिपथ में प्रवाहित धारा दस रूट दो एम्पियर है। परिपथ की प्रतिबाधा निकालिए। परिपथ आपको दे रखा है, जो यहां समझाया है वो डायग्राम में भी दे रखा है। आओ थोड़ा सा इंग्लिश में देख लेते हैं। A inductor of inductance L, a capacitor of capacitance C and a resistor of resistance R is connected with the AC source of potential difference V volts as shown in the figure. आगे बढ़ते हैं। Potential difference across L, C and R is 40 volt, 10 volt and 40 volt respectively. The amplitude of current flowing through the LCR circuit is 10 root 2 ampere. The impedance of the circuit is. एक बात ध्यान रखो, क्यों हम बोलते हैं हिंदी मीडियम वालों को इंग्लिश पढ़ने के लिए। यहां क्या लिखा हुआ है? एम्पलीट्यूड ऑफ करंट, और यहां लिखा हुआ है प्रवाहित धारा। अब मुझे बताओ, जैसा कि आपको बताया गया होगा क्लासेस के अंदर, यदि धारा के आगे कुछ नहीं लिखा हुआ है, हिंदी मीडियम वालों से बात कर रहा हूं, तो हम उसको क्या मानते हैं? आरएमएस। यदि हम इसको आरएमएस मान के काम करें तो अलग आंसर आएगा, और यदि हम इसमें इंग्लिश को पढ़ें तो साफ साफ लिखा हुआ है एम्पलीट्यूड ऑफ करंट, मतलब धारा का आयाम। हिंदी मीडियम वालों के लिए थोड़ा सा लैंग्वेज शिफ्ट कर रहा हूं, धारा का आयाम बोलते हैं इसको, एम्पलीट्यूड ऑफ करंट। तो एम्पलीट्यूड ऑफ करंट बोलने से उससे आंसर अलग आ रहा है, केवल धारा बोलने से हिंदी में अलग आ रहा है। तो यदि आपको लगता है कि आप थोड़ा सा कंफ्यूजन में हैं, तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार यह बोला गया है कि आप थोड़ा सा भी कंफ्यूजन हो तो इंग्लिश पढ़ लीजिए। फिर भी मैं आपको दोनों को आंसर बताता हूं हो क्या रहा है। यदि सबसे पहले मुझे Z निकालना है तो कॉन्सेप्ट समझो। Z निकालने के लिए आपको चाहिए V upon I। सारे वोल्टेज दे रखे हैं, कुछ वोल्टेज के आगे नहीं लिखा हुआ है, तो ये सारे वोल्टेज आरएमएस हैं। ठीक है, चलो अब वोल्टेज के बारे में बात कर लेते हैं। तो वोल्टेज निकालने के लिए, नेट वोल्टेज निकालने के लिए नेट करंट, करंट तो आपको दे ही रखी है, तो वोल्टेज निकालने का फॉर्मूला मैंने अभी अभी आपको बताया था, अंडर रूट के अंदर वी आर का square plus V L minus V C का होल स्क्वायर। We are कितना है? वी आर है आपका 40, वीएल आपका 10 और ये आपका शायद 40। 10 माइनस 40 करोगे तो 30 आएगा, माइनस 30 करो प्लस 30 करो आएगा तो स्क्वायर है पॉजिटिव, तो 40 का स्क्वायर प्लस 30 का square it will give you 50 का स्क्वायर और अंडर लेने पर आएगा 50। ठीक है, 40 और 30 और 50 आ गया, वोल्टेज तो 50 आ गया। अब आपको करंट निकालनी है, तो ये तो हो गया, दो ऑप्शन कर देता हूं। करंट निकालने के लिए आपको क्या चाहिए, V अपॉन आई करना है, सॉरी Z निकालना है, my fault, Z निकालना है तो V अपॉन आई चाहिए, Z निकालने के लिए V अपॉन आई करना है। अब बात है कि V तो आ गया 50, I क्या रखोगे, तो ऑब्वियस आपको I RMS रखना है। यदि V आपने RMS निकाला तो I भी RMS निकालना है। तो यदि हम इंग्लिश मीडियम को पढ़े तो एम्पलीट्यूड ऑफ करंट आपको दे रखा है टेन रूट टू। यदि मैं इंग्लिश मीडियम के अकॉर्डिंग, इधर इंग्लिश इधर हिंदी, इंग्लिश के अकॉर्डिंग सॉल्व करूं, यहां पर कौन सा आई रखेंगे, आरएमएस वाला आई रखेंगे। तो इंग्लिश मीडियम ने बोला कि भैया हमने तो एम्पलीट्यूड ऑफ करंट दे रखा है, तो एम्पलीट्यूड ऑफ करंट यदि आपको दे रखा है तो उससे आरएमएस कैसे बनाते हैं, रूट टू का डिवाइड देके। आपको दे रखा है ten root two peak value, तो टेन रूट टू में आप रूट टू डिवाइड कीजिए, आरएमएस बन जाएगा। तो 50 by ten, 5 ampere is the answer. 5 ampere है क्या, सॉरी 5 एम्पियर क्यों, 5 ओम, my fault, Z निकाल रहे हैं ना तो 5 ओम आएगा, 5 ओम थर्ड ऑप्शन। अब हिंदी में बात कर लेते हैं बच्चा लोग, आओ देखो हिंदी में क्या हो रहा है। हिंदी में हो रहा है प्रवाहित धारा। अब बच्चों ने क्या करा, इसको मान लिया आरएमएस, ठीक है, यहां अपन को आरएमएस सॉल्व करना था इधर, तो आरएमएस की वैल्यू मान ली उन्होंने टेन रूट टू, और फिर उन्होंने सॉल्व किया जेड पचास अपॉन टेन रूट टू, ये आ गया उनका आंसर फाइव अपॉन रूट टू। जैसे फाइव अपॉन रूट टू आया तो यहां ऑप्शन में था, तो हिंदी मीडियम के अकॉर्डिंग तो फर्स्ट ऑप्शन, इंग्लिश मीडियम के अकॉर्डिंग थर्ड ऑप्शन। ये कंट्रोवर्सी हुई, बहुत लंबा केस चला इसका, इसलिए रिजल्ट भी लेट हुआ। इसलिए बोलता हूं हिंदी मीडियम वालों की बात लास्ट में जब नहीं सुनी गई तो एट द लास्ट क्या हुआ, इंग्लिश मीडियम की बात मानी गई। तो 5 ओम इंग्लिश मीडियम में और five by root two Hindi medium में। फिलहाल तो इस क्वेश्चन का आंसर मैं दोनों दूंगा, ये भी दूंगा और ये भी दूंगा, आपको समझने वाली बात है। यदि ऐसी कंट्रोवर्सी आ जाए, अब नहीं होगी। 21 में NEET भी समझ गया कि क्या हमने गलती करी, तो वो 2022 में उन्होंने नहीं करी और अब करेगा भी नहीं। इसलिए आप ध्यान रखो कि यहां इस कॉन्सेप्ट को यूज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आपको कहीं पर भी हिंदी में कंफ्यूजन या डाउट पैदा होता है तो अपने मन की बजाय इंग्लिश मीडियम को पढ़ लेना।
चलो NEET 2021 में एक और प्रश्न आया, आइए देखते हैं। एक श्रेणी एलसीआर परिपथ में 0.5 हेनरी का एक प्रेरक, 80 माइक्रोफैराडे के संधारित्र और 40 ओम के प्रतिरोधक 230 वोल्ट के परिवर्तनीय आवृत्ति के प्रत्यावर्ती स्रोत के साथ जुड़ा हुआ है। आवृत्ति चेंज कर सकते हैं। अनुनाद कोणीय आवृत्ति पर शक्ति आधारित शक्ति स्थानांतरित करने वाले स्रोत की कोणीय आवृत्ति होगी। अर्ध है ये, अर्ध वर्ड है ना, अर्ध शक्ति स्थानांतरित करने वाले स्रोत की आवृत्ति। आपको मैं थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझाता हूं, उससे पहले पहले मैं इंग्लिश में पढ़ देता हूं। A series LCR circuit containing 5 Henry inductor, 80 microfarad capacitor and 40 ohm resistor is connected to 230 volt variable frequency AC source. The angular frequency of the source at which power transfer to the circuit is half of the power at the resonant angular frequency are likely to be. तो हाफ पावर आपको शक्ति या अर्ध शक्ति आपको ट्रांसफर करनी है, उसके लिए देख लो बच्चा लोग, I वर्सेस जब ओमेगा का कर्व बनाते हैं, I वर्सेस ओमेगा का, तो कुछ इस तरह से आता है, ठीक है। और ये होती है मैक्सिमम पावर, जिसको हम बोलते हैं ओमेगा आर रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी पर। तो आधी पावर होती है लगभग आई बाई रूट टू पर, और I by root two value होती है 0.707। तो ये लगभग जो दो वैल्यूज आती है ओमेगा वन एंड ओमेगा टू, ये होती कौन सी है, तो मैं लिख देता हूं यहां पर। ये होती है बच्चा लोग omega one oblique two equals to होती है omega R plus minus delta omega by two, और डेल्टा ओमेगा को हम बोलते हैं बैंडविड्थ, बैंड चौड़ाई। इसका फॉर्मूला आपको मालूम होना चाहिए। तो ओमेगा वन या टू की जो वैल्यू होगी वो omega R plus minus delta omega की वैल्यू होती है आर बाई एल, और उसमें वन बाई टू का फैक्टर और चल रहा है। तो आप देख लो कि ये बैंडविड्थ ये वाली है ओमेगा वन से ओमेगा टू, इसका आधा पार्ट ओमेगा आर से आगे और आधा पार्ट ओमेगा आर से पीछे होना चाहिए, इसलिए ये फॉर्मूला हमने लिख दिया है। उसको हमने सॉल्व किया, ओमेगा आर की value one upon under root L C plus minus R upon two L. चलो सॉल्व करते हैं। एल कितना दे रखा है बच्चा लोग, पांच, जीरो पॉइंट पांच, राइट, और सी की वैल्यू 80 माइक्रो, तो 0.5 इंटू अस्सी माइक्रो प्लस माइनस रेजिस्टेंस कितना दे रखा है 40 ओम, तो 40 बटे 0.5 इंटू टू, सही है क्या? 0.5 हेनरी। अब ध्यान दो, यहां तो लिखा हुआ है 0.5 और यहां लिखा हुआ है 5, तो इसको करेक्ट कर लो, ये गलत दे रखा है, 5 ही लिखा हुआ था, मुझे याद आ रहा है, ठीक है ना, ये वाला करेक्ट है, मिसप्रिंटिंग है, ये NEET में नहीं थी, मेरे पास ही हुई है। ओके, तो ये 0.5 को तो आप 5 कर लो, ठीक। नाउ अब 5 into eighty it will give you how much, आठ पंजे चालीस, चार सौ, तो 400 का अंडर हो जाएगा 20, 10 की घात माइनस छह का अंडर रूट हो जाएगा 10 की घात माइनस तीन, प्लस माइनस ये जाएगा 10 और ये जाएगा 4, ये 10 के बाद माइनस टू जाएगा ऊपर, थाउजेंड अपॉन ट्वेंटी जाएगा 50, तो 50 plus minus 4 is the answer. 46 और 54 देखना है क्या ऑप्शन में? Yes, 46 and 54 is in the options. ये होगी एंगुलर फ्रीक्वेंसी। तो ये इस फॉर्मूले को याद रखो और ये एनसीईआरटी में दे रखा है, कोई बड़ी बात नहीं है। ओके, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, रिपीट हो सकता है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। NEET सेकंड 2016 में आया है, संचार हेतु एलसीआर परिपथ के बेहतर समस्वरण ट्यूनिंग के लिए निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन उपयुक्त है? ट्यूनिंग, सेलेक्टिविटी और शार्पनेस, तीनों के तीनों बैंडविड्थ टॉपिक के बाद राइट हैंड साइड पर सॉल्व एग्जांपल के जस्ट ऊपर दे रखा है एनसीईआरटी के अंदर। Which of the following combination should be selected for better tuning of LCR circuit are used to for communication? तो बेटर ट्यूनिंग के लिए आपको क्वालिटी जो है वो बढ़ानी होगी, और क्वालिटी का फॉर्मूला जो होता है, क्वालिटी फैक्टर, गुणवत्ता गुणांक जिसको हम बोलते हैं, वो ये होता है वन अपॉन are under में एल बाई सी। तो इस क्वालिटी को बढ़ाने के लिए आपको आर करना होगा कम से कम। आर देखो सबसे कम किसमें है, 15। फिर बोलते सर ये एल और सी की वैल्यू क्यों दी गई है, तो उससे भी देख सकते हो, एल की वैल्यू बढ़ाओगे क्यू की वैल्यू बढ़ जाएगी। एल देखो सबसे हाईएस्ट किसमें है, सेकंड में ही है। सर सी से चेक नहीं कर सकते क्या? सी से कर लो, सी सबसे कम होगा तो क्वालिटी बढ़ जाएगी क्योंकि डिनोमीटर में है, है ना, हर में है। सी देखो सबसे कम किसमें है, 30, 45, 45, 35, 30। सेकंड ऑप्शन हर किसी तरीके से बिल्कुल यही आ रहा है। तो क्वालिटी फॉर्मूला, गुणवत्ता गुणांक का आप सूत्र याद रखिए और उससे आप सॉल्व कर सकते हैं। ये मौखिक प्रश्न हो जाता है, ऑरल प्रश्न बोलते हैं, ऑरल क्वेश्चंस बोलते हैं कि आप बिना पेन, ये पेन रख दिया हमने और आप आराम से बैठ के सॉल्व करो। तो हम बोलते हैं बेटा डरना नहीं है, आप हमारे वीडियोस को फॉलो करते रहें, सब्सक्राइब कर लें, जितना कंटेंट हम आपको दे सकते हैं हम आपको दे पा रहे हैं। आइए 14 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं।
NEET 2022 में आया लास्ट ईयर। 10 हेनरी प्रेरकत्व, 10 माइक्रोफैराड धारिता, 50 ओम प्रतिरोध वाला एक श्रेणीबद्ध एलसीआर परिपथ V बराबर 200 साइन 100 टी वोल्ट वोल्टेज वाले एक प्रत्यावर्ती धारा एसी स्रोत के साथ जुड़ा हुआ है। जुड़े रहने दो। यदि एलसीआर परिपथ की अनुनादी आवृत्ति न्यू नॉट है तो एसी स्रोत की आवृत्ति न्यू है, तो उनके बीच में संबंध पूछा गया है। एक बार थोड़ा इंग्लिश में देख लेते हैं। A series LCR circuit with inductance 10 Henry and capacitance 10 microfarad and resistance 50 ohm connected with an AC source of voltage V equals to 200 sin 100 T volt. If the resonance frequency of the LCR circuit is nu naught and the frequency of the AC source is nu, then तो हमको nu और nu naught के अंदर रिलेशन बनाना है। तो nu तो आपको देखो यहां से मिल जाएगा साइन के अंदर से न्यू की वैल्यू, तो न्यू इक्वल्स टू सोर्स की वैल्यू है वो हो जाएगी omega upon two pi. Omega आपका टी का कोफिशिएंट 100 अपॉन टू पाई, यह जाएगा 50 अपॉन पाई। तो ये तो सारे ऑप्शन में लगभग 50 अपॉन पाई न्यू की वैल्यू, this one, ये गलत, ये गलत, ये भी गलत, एक ही ऑप्शन आ गया। तो अपन को रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी निकालने की तो जरूरत ही नहीं है, एक ही ऑप्शन सही है इसके अंदर, ठीक है। फिर भी मैं निकाल लेता हूं। रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होता है omega naught upon two pi equals to one upon two pi अलग से रखो, वन अपॉन रूट एल से अलग से कर दो। तो ये लो one upon two pi under root के अंदर वन अपॉन एल, एल कितना है टेन हेनरी और टेन माइक्रो कैपेसिटेंस, टेन और टेन माइक्रो, हंड्रेड, टेन के बाद माइनस सिक्स, माइनस फोर नीचे, ऊपर जाके प्लस फोर, प्लस फोर का under root plus two hundred upon two pi, it will give you also fifty upon pi. दोनों की वैल्यू सेम आ गई, फर्स्ट ऑप्शन is correct, वो तो आधे में ही सॉल्व हो गया था, ठीक है। इजी लगा, लास्ट ईयर आया है, लग रहा होगा ना कि अब तो कर सकते हो NEET, कर लोगे। आ जाओ अगले क्वेश्चन को देखते हैं। री NEET 2022, ध्यान से देखना, वापस आया है, ठीक है। NEET हुआ था आपका 17 जुलाई को और री NEET हुआ था फोर्थ ऑफ सितंबर को, ठीक। दो पेपर, आप ये मान लो NEET 2023 के जो स्टूडेंट्स हैं कि भाई ये जो री NEET का पेपर है ना, ये तुम्हारे लिए बना था, वो तो गलती से कहीं पेपर की कुछ प्रॉब्लम हो गई डिस्ट्रीब्यूशन में, तो जो 2023 वाला पेपर है उसको 2022 में री NEET नाम से करवा दिया।
ठीक है, तो ये आपका ही पेपर है। अब देख लो क्या आप कर पाओगे इसको। आओ पढ़ते हैं। 2 मिली हेनरी प्रेरकत्व वाले एक प्रेरक को 220 वोल्ट 50 हर्ट्ज वाले एसी स्रोत से जोड़ा जाता है। माना परिपथ में प्रेरकीय प्रतिघात X1 है। यदि परिपथ में एसी स्रोत को 220 वोल्ट वाले डीसी दिष्ट धारा स्रोत से बदल दिया जाए तो परिपथ में प्रेरकीय प्रतिघात का मान X2 हो जाता है। X1 व X2 के मान क्रमशः हैं। इंग्लिश में an inductor of inductance 2 milli henry is connected to a source 220 volt and 50 hertz AC. Let the inductive reactance in the circuit is X1. If the 220 volt DC source replaces the AC source in the circuit, is then inductance, inductive reactance becomes X2. Then find the value of X1 and X2. तो X1 का फॉर्मूला मैं आपको बताता हूं। आपको मालूम है एसी सोर्स के साथ X1 का फॉर्मूला होता है ओमेगा इंटू एल। ओमेगा के लिए आपको ध्यान से देखो फ्रीक्वेंसी दे रखी है, तो फ्रीक्वेंसी में 2 पाई डिवाइड कर दो, omega equals to 2 pi F, sorry 2 pi से मल्टीप्लाई कर दो और इंटू एल कर लो, आपको x1 मिल जाएगा। और 50 हर्ट्ज के साथ तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले याद भी करवाया है, इसको 100 पाई याद कर लो, 15 टू 200, 100 पाई। कितना है आपका एल? 2 मिली हेनरी। बताओ कितना आएगा? तो 200 तो यहां से आ गया, आप इसको सॉल्व कर लो, 1000 नीचे जाएगा 100, तो 2 पाई बाई 10, तो यह जाएगा 0.628 है क्या? यस, दो ऑप्शंस में है। अब आपको कैलकुलेट करना है x2। x2 कब है? जब उसने एसी को डीसी के साथ रिप्लेस कर दिया है। फॉर्मूला वही है ओमेगा एल। अब ये ओमेगा जाएगा डीसी के लिए, ओमेगा डीसी के लिए होता है 2 पाई एफ। एफ का फॉर्मूला डीसी के लिए, फ्रीक्वेंसी डीसी के लिए क्या होती है? डीसी के लिए तो वैल्यू कांस्टेंट होती है, ना वोल्टेज में कोई चेंज ना करंट में कोई चेंज, तो फ्रीक्वेंसी डीसी के लिए होती है बच्चा लोग जीरो। फ्रीक्वेंसी जीरो, ओमेगा जीरो, तो x2 भी कितना जाएगा? जीरो। देखो कौन सा ऑप्शन है, 0.628 एंड 0, फर्स्ट ऑप्शन। अब तुम देख लो क्वेश्चन कितना इजी है, ठीक है। ओमेगा डीसी के लिए मालूम होना चाहिए जीरो होता है। अगला क्वेश्चन री NEET 2022 में अभी आया है, आइए देखते हैं। जब किसी मानक तंतु लैंप को 200 वोल्ट वाली मुख्य प्रत्यावर्ती धारा एसी स्रोत के साथ जोड़ा जाता है, यह 100 वोल्ट का उपभोग करता है। अरे वाह, बल्ब में प्रवाहित धारा का शिखर मान निकालना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन दिया है।
कमेंट मार रहा हूं, देखो, a standard filament lamp consume 100 watt when the connected 2 volt 200 volt AC main supply. The peak current through the bulb will be. तो बच्चा लोग पावर का फॉर्मूला तुम्हें मालूम है, वोल्टेज इनटू करंट, ठीक है। Now power आपको दे रखी है, कितनी दे रखी है पावर? 100 वोल्ट। भाई फिलामेंट में क्या होगा, रेजिस्टेंस ही तो होगा, तो रेजिस्टेंस मतलब P equals to VI cos phi, cos phi लाने की जरूरत नहीं है, फाई की वैल्यू ओनली रेजिस्टेंस के साथ जीरो होती है, तो फॉर्मूला यही बनता है। तो 100 इक्वल्स टू वोल्टेज कितना दे रखा है 200, तो यहां से I कितना आ गया 1/2 और you can say 0.5। बच्चे जल्दीबाजी में 0.5 ऑप्शन नहीं है वरना वो लगा जाते हैं। अब ये I जो है वो आरएमएस आई है, आपसे पूछा गया है करंट, बट वो पीक वैल्यू पूछी गई है मैक्सिमम। तो जो आपकी I max होती है, चलो अगले पेज पे चलता है। I max होता है वो I RMS का रूट टू टाइम्स होता है। I RMS आपका 0.5 आया, इसको 1.414 से मल्टीप्लाई कर लो, लगभग 0.7 समथिंग आएगा, राइट आएगा 0.7 है ऑप्शन में थर्ड। ओके, इजी लगा, बहुत इजी है, ये ऐसे ही क्वेश्चन आने वाले हैं। आओ ट्रांसफार्मर के दो क्वेश्चन आए, दोनों क्वेश्चन लेके आया हूं, एक 2014 में आया है, एक 2021 में आया है। ध्यान से देखिएगा। एक ट्रांसफार्मर की दक्षता 90% है, यह है 200 वोल्ट व 3 किलोवाट की पावर की सप्लाई के साथ काम कर रहा है। सप्लाई मतलब हम इसको निवेश दे रहे हैं। द्वितीय कुंडली में 6 एम्पीयर की धारा प्रवाहित होती है। द्वितीय कुंडली के सिरों के बीच विभवांतर और प्राथमिक कुंडली में विद्युत धारा का मान क्रमशः होगा। A transformer having efficiency of 90% is working on 200 volt and 3 kilovolt power supply. If the current in the secondary coil is 6 ampere, the voltage across the secondary coil and the current in the primary coil respectively are. ठीक है, आओ पढ़ते हैं। तो सबसे पहले तो एफिशिएंसी का फॉर्मूला याद कर लो, power output upon power input. Efficiency सब जगह यही है, आउटपुट अपॉन इनपुट। पावर का रेशियो निकाल लो। एफिशिएंसी आपको दे रखी 90%, तो 90 बाई 100 करते आपको मिल जाएगा 0.9। ठीक है, परसेंटेज को आप चेंज कर लेना रेशियोज में। और पावर आउटपुट में आएगा voltage output, current output. Power input में आएगा वोल्टेज इनपुट, करंट इनपुट। ठीक है, अब आप आराम से देख लो, आपको पावर इनपुट तो डायरेक्टली दे रखी है ना 3 किलो वाट, तो ये लो, यहां तो 3 किलो रख दो आप, 10 की पावर 3। वोल्टेज आउटपुट पूछा गया है द्वितीय कुंडली के सिरों पर विभवांतर, राइट, वोल्टेज आउटपुट पूछा गया है और 6 एम्पियर आपको करंट दे रखी है, 6 तो ये हो गया, वोल्टेज ये हो गया। अब बताओ यहां से वोल्टेज आउटपुट आ रहा नहीं आ रहा, ये देखो VO निकालो, ये हो गया 3000 इंटू नाइन, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस सौ तो यहां से हो गया।
और 6 का डिवाइड कर दो, राइट। आई थिंक 450 आना चाहिए। We note आ गया। अब बात करते हैं प्राथमिक कुंडली में विद्युत धारा, प्राइमरी सर्किट में करंट बताओ। तो प्राइमरी सर्किट में वोल्टेज दे रखा है, पावर दे रखी है, करंट पूछिए, ये लो P I equals to V I I I, I input जिसको हम बोलते हैं प्राइमरी सर्किट के अंदर, तो पावर के अंदर वोल्टेज का डिवाइड कर दो। पावर कितनी दे रखी है, 3 किलोवाट, और वोल्टेज कितना दे रखा है, 200 वोल्ट। खत्म हो गया क्वेश्चन भैया, ठीक है। डबल जीरो डबल गया, thirty upon two, fifteen ampere आ गया। चेक करना है क्या, 450 और 15, yes second option is there. So simple, efficiency का फॉर्मूला आपको मालूम होना चाहिए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पर। एक अपचायी ट्रांसफार्मर में जो 220 वोल्ट मुख्य प्रत्यावर्ती पूर्ति से जुड़ा है, 11 वोल्ट और 44 वाट लैंप पर कार्य करता है। ट्रांसफार्मर में शक्ति हानि को नगण्य मानते हुए प्राथमिक परिपथ की धारा निकालनी है। ठीक है, इंग्लिश से पढ़ लेते हैं। A step down transformer connected to an AC main supply 220 volt is made to operate 11 volt and 44 volt lamp. Ignoring the power loss in the transformer, what is the current in the primary circuit? तो देखो, पावर जब लॉस नहीं हो रही है तो पावर इनपुट की और पावर आउटपुट की बराबर होगी। आउटपुट की पावर आपको दे रखी है 44, इनपुट की पावर VI। तो प्राइमरी जो होता है ना वो इनपुट की करंट ही होता है। प्राइमरी हमेशा इनपुट के साइड रखा जाता है। इनपुट की करंट पूछी गई है, प्राइमरी सर्किट की करंट पूछी गई है, तो 44 के अंदर आप डिवाइड कीजिए VI, वोल्टेज इनपुट का, तो 44 वोल्ट तो आपका आउटपुट है और VI आपको दे रखा है 220 वोल्ट। How much? 220। तो ध्यान से देखिए, 22 से 44 किया दो बार, दो बटे दस, जीरो पॉइंट दो आंसर। बताओ, देखो कितना इजी क्वेश्चन है। पावर बराबर करनी, सीधा आई आ जाएगा आपका। ठीक है, इस तरह से ये ट्रांसफार्मर के सात क्वेश्चन हुए, दो क्वेश्चन थे और ये पूरा एसी मैंने कंप्लीट कर दिया है। ठीक है बच्चों, कैसा लगा? होप आपको अच्छे समझ में आया होगा। ठीक है, जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में। Myself Arun Khandelwal signing off. Thank you.